हेलो गाइस, स्वागत है आपका number system की सीरीज में, जहां पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे decimal नंबर से मैं अदर number system में डेटा को कन्वर्ट कर सकता हूं। प्रीवियस लेक्चर में दोस्तों हमने number system का basic concept और उसके types को डिस्कस किया था। अगर आपने हमारा प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार उसे जरूर रेफर कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज दोस्तों हम देखेंगे कि अगर मुझे कोई decimal नंबर दिया है तो उससे मैं अदर में कैसे जाऊंगा। Decimal नंबर मीन्स मतलब मुझे कोई क्वेश्चन जो है वो base 10 के साथ दिया है और मुझे उसको कन्वर्ट करना है किसमें, अदर। अदर मतलब base एक्स में। एक्स की जगह क्या हो सकता है दोस्तों, एक्स की जगह कुछ भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, उसकी ज-, उसकी जगह पे 8 भी हो सकता है और उसकी जगह पे 16 भी हो सकता है, या कोई और number system भी हो सकता है। कहने की बात यह है कि मैं यहां से क्या देखने वाला हूं, मैं डे-, अगर मैं यहां पे यह देखने वाला हूं कि अगर मुझे कोई decimal नंबर दिया है तो उसको मैं binary में कैसे कन्वर्ट करूंगा, या फिर उसको मैं octal में कैसे कन्वर्ट करूंगा, या फिर मैं उसको hexa में कैसे कन्वर्ट करूंगा। इसकी दोस्तों मैं सिंपल एक, एक ही मेथड देखूंगा ताकि एक ही मेथड से मैं सारे कन्वर्जन सीख सकूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो दोस्तों फॉर मैं यहाँ पे example के लिए, फॉर example के लिए मैं यहाँ पे एक नंबर ले लेता हूं। सपोज कितना लिया मैंने, 49 base 10। सपोज दोस्तों ये मेरे पास एक नंबर है और मुझे इसको कन्वर्ट करना है किसमें। सपोज पहले मैं इसको binary में कन्वर्ट कर रहा हूं, फिर octal में करूंगा और फिर hexa में। सपोज उसको दोस्तों मुझे इसको binary में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे। तो दोस्तों सीधा सा concept है, जब भी आपको कोई decimal नंबर दिया हो और decimal नंबर से अदर, अदर मतलब किसी भी number system में कन्वर्ट करना हो, तो हमें क्या करना है, हमें उस number system में जिसमें कन्वर्ट करना है उसके base से डिवाइड करना शुरू कर देना है इस नंबर को। अब डिवाइड कैसे करेंगे दोस्तों, तो कुछ इस तरीके से, जैसे मैंने लिखा कि यहाँ पे 49 और इस तरीके से मैं इसको डिवाइड करूंगा। तो किसमें कन्वर्ट करना है, 2 में, तो मैं 2 से डिवाइड करूंगा। अब 2 से डिवाइड करूंगा दोस्तों तो मैं पॉइंट में डिवाइड नहीं करूंगा, मैं इसको जितने टाइम से डिवाइड हो सकता है वो लिखूंगा और रिमाइंडर, जो भी रिमाइंडर या शेषफल बचेगा उसको यहां लिखूंगा। जैसे मैंने इसको डिवाइड किया तो टू टू ज़ा फोर होता है एंड टू फोर ज़ा एट, तो कितने रिमाइंडर क्या बचेगा, 1, तो 1 मैं यहां लिख दूंगा। फिर दोस्तों मैंने डिवाइड किया 2 को 2 से, तो टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा ट्वेल्व, तो रिमाइंडर क्या बचा, 0। अगेन 2 से डिवाइड किया दोस्तों तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, रिमाइंडर 0। फिर 2 से डिवाइड किया टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर 0। अगेन 2 से डिवाइड किया तो टू वन जा टू, रिमाइंडर क्या बचेगा दोस्तों, 1। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, फिर डिवाइड किया तो टू जीरो जा जीरो, तो रिमाइंडर क्या बचेगा, 1। तो ये दोस्तों मेरा डिवाइड हो गया। कब तक करना है, जब तक कि लास्ट में क्या ना आ जाए, 0। जैसे ही दोस्तों ये कन्वर्ट ये हो गया, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद मुझे बॉटम टू टॉप इसको लिखना स्टार्ट करना है, बॉटम टू टॉप, और यहां पे क्या लिखना है, लेफ्ट टू राइट। कैसे, सबसे पहले क्या आएगा 1, फिर अगेन 1, फिर जीरो, फिर जीरो, फिर जीरो और फिर वन। तो ये दोस्तों जो है मेरा binary नंबर निकला है किसका, 49 का। इसका मतलब 49 को binary के फॉर्म में मैं इस तरीके से जो है लिखूंगा। तो दोस्तों ये क्या हो गया, ये decimal to binary conversion हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी मुझे decimal से binary में कन्वर्ट करना होगा तो मैं उसको इस तरीके से डेटा को कन्वर्ट करूंगा। मैंने ये क्या देखा, ये देखा दोस्तों मैंने, अ, decimal to binary है ना, मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ये मेरा क्या है, decimal to binary. अब दोस्तों अगला मैं देखने वाला हूं यहां पे, अब अगला मैं देखता हूं decimal to octal. Decimal से octal में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो दोस्तों सेम मेथड, सपोज इसी क्वेश्चन को मुझे क्या करना है, octal में कन्वर्ट करना है। तो सपोज मेरा क्या 49 जो है लिखा हुआ है और मैं चाहता हूं इसी को मैं किसमें कन्वर्ट करूं, 8 में। तो मैंने क्या बोला था दोस्तों, जिस base में कन्वर्ट करना है उसके base से डिवाइड करना है। तो मैं 49 को डिवाइड करना शुरू कर दूंगा किससे, 8 से। तो मैंने 8 से डिवाइड किया तो 8 कितने टाइम जाएगा, अ, एट फाइव जा, अ, एट फाइव जा फोर्टी और एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो रिमाइंडर क्या बचा दोस्तों, 1 बचा। फिर मैंने 8 से डिवाइड किया तो क्या बचेगा, एट जीरो जा जीरो, तो रिमाइंडर क्या बचा, 6 बचा। 0 हो चुका है दोस्तों, लिखना कहां से स्टार्ट करूंगा, बॉटम से, तो क्या आएगा 6 1, ये किसमें कन्वर्ट हो गया, 8 में। जब भी दोस्तों आपका फाइनल आंसर आता है आप उसको चेक करिएगा, range कहां से कहां तक होती है octal की। तो octal की अगर मैं range की बात करूं दोस्तों तो range हमारी होती है कहां से कहां तक, 0 से लेके 7 तक। तो आप देखिए आपका जो आंसर आया उसमें कोई भी डिजिट ऐसा नहीं होगा जो 0 और 7 के बाहर का हो। ऐसे दोस्तों binary में देखिए range कहां से कहां तक होती है, binary कहां से कहां तक होती है, 0 से लेके 1 तक। तो इसकी आप range देखिए कोई भी एलिमेंट जो है वो 0 से 1 के बाहर नहीं है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इसको octal में कन्वर्ट कर लिया। अब दोस्तों इसी क्वेश्चन को अगर मैं आप किसमें कन्वर्ट करूं, इसी क्वेश्चन को मैं decimal से, अ, hexa में कन्वर्ट करूं तो कैसे करूंगा, decimal to hexa. तो दोस्तों सेम मेथड यही अप्लाई होगी, मतलब इसी 49 को मैं कन्वर्ट करता हूं तो मैंने क्या लिखा 49 10 है और इसको मैं कन्वर्ट करना चाहता हूं किसमें, 16 में। कैसे करेंगे, डिवाइड करके। 49 को मैं डिवाइड करता हूं किससे, 16 से। 16 से डिवाइड किया तो आप डिवाइड करिए तो 16 टू जा 32 और 16 थ्री जा 48, तो 16 थ्री जा 48, इसका मतलब आंसर क्या आ गया, रिमाइंडर क्या बचा 1, और फिर 16 जीरो जा 16, तो रिमाइंडर क्या बचा 3। बॉटम से टॉप लिखना है दोस्तों तो आंसर क्या आ जाएगा 31 या 31 base 16। तो ये दोस्तों हमारा क्या हो गया, ये हमने कन्वर्ट कर लिया decimal to hexa. इसकी भी range की अगर आप बात करें दोस्तों तो range कहां से कहां तक है हमारी, अब देखिए range कहां से कहां तक होती है 16 की, अ, hexa की, 0 से 15। आप देखिए हमारे पास नंबर क्या है 3 एंड 1, इसका मतलब ये भी वैलिड है। तो इस तरीके से दोस्तों जब भी मुझे कोई भी क्वेश्चन दिया होगा तो मैं उसको क्या कर सकता हूं, मैं किसी भी नंबर को decimal से अदर में कन्वर्ट कर सकता हूं, चाहे वो किसी भी फॉर्म में कोई भी नंबर दिया हो। एक और अनदर example लेते हैं दोस्तों, और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। तो वन मोर example ले रहा हूं मैं। सपोज मुझे क्या करना है, एक और example लेता हूं मैं। सपोज मुझे क्या करना है, मुझे सपोज 55 जो है मेरा 10 है और मुझे इसको किसमें कन्वर्ट करना है, 2 में। 2 मीन्स binary, मतलब मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं decimal से किसमें जाऊं मैं, binary. तो ये कैसे करेंगे दोस्तों, तो करिए क्या करते हैं हम, जब भी मुझे decimal से अदर में जाना है तो मैं क्या करता हूं, सीधा डिवाइड करना शुरू करता हूं। किससे, उसके base से, तो मतलब 2 से, 2 से डिवाइड करना शुरू किया तो टू वन जा टू, टू जा फोर, बचा वन, टू सेवन जा फोर्टीन, रिमाइंडर क्या बचा वन, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर क्या बचा वन। फिर किया टू सिक्स जा ट्वेल्व, रिमाइंडर क्या बचा वन, टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर क्या बचा जीरो, टू वन जा वन, रिमाइंडर क्या बचा वन, एंड टू जीरो जा जीरो, तो रिमाइंडर क्या बचा वन। तो फाइनल आंसर क्या होगा, बॉटम से टॉप। तो यहां से लिखना स्टार्ट करेंगे तो one one zero one one one, तो हमारा क्या हो गया, फाइनल आंसर हो गया किसका, 55 का। मतलब अगर आपको 55 को कन्वर्ट करना है binary में तो ये हमारा उसका नंबर होगा। अब दोस्तों अगर मैं आपसे बोलूं कि ठीक है 55 के बाद अब मुझे क्या करना है, मैं आपसे बोल रहा हूं कि अब आप क्या करो, आप 55 को ही कन्वर्ट करो किसमें, सब कुछ बड़ा नंबर ले लेता हूं मैं, 55 नहीं, सपोज आप 85 को कन्वर्ट करो किसमें, octal, octal में, मतलब base 8 में, ठीक है। मतलब मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, आप decimal से किसमें जाओ, octal में। कैसे जाएंगे, बहुत इजी है। मैं क्या करता हूं, 85 को डिवाइड करना शुरू करूंगा किससे, जिसमें जाना है, जिस base में, किसमें जाना है, 8 में, तो 8 से डिवाइड करना शुरू करूंगा। तो एट वन जा एट, एट जीरो जा जीरो, तो मतलब एट, एट टेन जा एट्टी, रिमाइंडर क्या बचा 5। फिर डिवाइड किया, एट वन जा एट, रिमाइंडर क्या बचा 2। फिर क्या किया, एट जीरो जा जीरो, तो रिमाइंडर क्या बचा 1। बॉटम से टॉप लिखना स्टार्ट किया तो क्या हो जाएगा 1 2 5। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा octal कन्वर्जन हो गया किसका, 85 का। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूं आपको ये चीज क्लियर हो रही होगी। आगे बढ़ता हूं दोस्तों, तो अगले उस पे आते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्या आता है, सपोज अब मुझे क्या करना है, मुझे, मैं चाहता हूं कि अब decimal से octal ना जाके अब मैं decimal से hexa जाऊं। तो उसके लिए क्या करूंगा दोस्तों, तो सपोज यहां पे मैं एक नंबर लिख रहा हूं 186, ये मेरा 10 है, मैं, मैं इसको जाता हूं, चाहता हूं कि इसमें आ जाइए 16 में। मतलब मैं क्या चाहता हूं कि decimal से मैं कहां जाऊं, hexa में। कैसे जाएंगे दोस्तों, डिवाइड करके। 186 को मैं डिवाइड करूंगा किससे, ऑफकोर्स 16 से। 16 से मैंने डिवाइड करना शुरू किया, तो जैसे मैंने इसको 16 से डिवाइड करना शुरू किया तो हमारा क्या होगा, नंबर करते हैं। मैंने इसको 16 से डिवाइड किया तो 16 बन जा 16, रिमाइंडर क्या बचेगा यहाँ पर 2, मतलब 26 हो गया। फिर 16 बन जा 16, तो रिमाइंडर क्या बचा 10।
फिर देखा दोस्तों तो सिक्सटीन जीरो जा सिक्सटीन, रिमाइंडर क्या बचा इलेवन। दोस्तों इसको बॉटम से टॉप लिखना स्टार्ट करेंगे, मतलब आंसर क्या आएगा हमारा इलेवन टेन। पर क्या आंसर ये होगा? हमने सीखा था दोस्तों, क्या सीखा था कि जब भी नाइन के ऊपर डिजिट आएंगे तो हम उसको कैसे लिखेंगे, टेन आएगा तो उसको हम क्या लिखेंगे ए, इलेवन आएगा तो उसको हम क्या लिखेंगे बी, ट्वेल्व आएगा तो उसको सी, थर्टीन आएगा तो उसको डी, फोर्टीन आएगा तो उसको ई और फिफ्टीन आएगा तो उसको एफ। हमने ये देखा था। तो इसका मतलब क्या इलेवन है तो इलेवन क्या बन जाएगा दोस्तों बी, मतलब बी, और टेन क्या बन जाएगा दोस्तों ए। तो हमारा आंसर क्या हो गया बी ए सिक्सटीन। तो ये हमारा क्या हो गया फाइनल आंसर हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से कभी भी मुझे कोई भी number system दिया हो, सॉरी कभी मुझे decimal number system दिया हो और उससे मुझे अदर में जाना हो तो हम क्या करेंगे, सिंपली base से डिवाइड करना शुरू कर देंगे। अब दोस्तों ये तो सारी सारी डिफाइंड number system थे। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको क्या करना है, आपको सपोज इसी, सपोज फिफ्टी फाइव को आपको किस में ले जाना है, फिफ्टी फाइव हमारा क्या है टेन में है, और मैंने बोला इसको किस में ले जाओ फाइव में। अब फाइव जो है दोस्तों base, हमने फाइव base से कोई भी number system नहीं पड़ा, पर कोई बात नहीं, आपको फाइव में जाना है ना तो आपको decimal से अदर सीखा है हमने, decimal से अदर में जाना है तो क्या करना है base से डिवाइड करना है। तो base क्या है फाइव है, तो फाइव से डिवाइड करना शुरू कर दो। तो फिफ्टी फाइव जो है आपका डिवाइड करोगे आप फाइव से तो फाइव इलेवन टाइम्स जाएगा तो रिमाइंडर जीरो, टू टाइम्स जाएगा तो रिमाइंडर वन, और जीरो टाइम्स जाएगा तो टू। तो हमारा आंसर क्या हो गया इसका दोस्तों, इसका आंसर हो गया हमारा नीचे से ऊपर लिखोगे टू वन जीरो base फाइव। तो दोस्तों आपको किसी भी base में जाना हो, decimal से किसी भी base में जाना हो तो जिस base में जाना है उसके base से आप डिवाइड करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, उस base में कन्वर्ट हो जाएगा नंबर। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको क्लियर हुआ होगा कि कैसे decimal से मैं अदर किसी भी number system में डेटा को कन्वर्ट करता हूं। दोस्तों अगर आपको ये सारी चीजें क्लियर हुई है तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक करने के साथ दोस्तों इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ दोस्तों बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, जहां पर हम देखेंगे कि अदर से decimal में हम कैसे डेटा को कन्वर्ट करते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।